तुरू लब सो गईज, Micromax ने चीनी कम करी दिया आखिरकार मतलब उन लोगों ने ये फोन निकाला Micromax का InNote 1 और सेल भी करी और वो हमारे पास भी आ चुका है भाई, आप लोग इतनी ज़्यादा रिक्वेस्ट है ये फोन को चेकाउट करो ये फोन का रिवीव करो, टेस्ट करो तो भाई, मैंने फर्स्स सेल में ही ये Micromax InNote 1 और किया और हमारे पास ये आचुका है तो चलो इसको खुलते हैं, देखते हैं, कैसा फोन है सारी चीज है मैं इस वूडियो में आपको बताने वाला हूँ So, hey what's up guys, my name is Zaheer, and this is the unboxing and my first impression overview of this Micromax InNote 1 So, let's begin चलिए हम देखते हैं, पीछे के साइड में को थोड़ी बताने इन्फरमेशन याँ पर जैसे G85 चिपसल टेसके नदर 6.67 इंच की Full HD+, पंच होल डिस्पले है, उसके लाथ 5,000 इमेज बैटरी है, 48 में का पिकसल का क्वर्ड कैमरा से लिया हुआ है, no ads, no bloatware, pure android experience, सारी चीज़े हम टेस्ट करेंगे guys, don't worry, चलिए इसको पहले खोल लेते हैं, देख रहे हो, इंडिया की 128 GB मिल नहीं रहा था, okay, अरे तो खुल ही नहीं रहा है, okay, तो सबसे उपर हमको इधर पर phone मिल जाता है guys, तो यह है Micromax Innote 1, इसको जारा एक मिल पर रखते हैं, पहले हम लोग डबबे के अंदर जागते हैं, क्या-क्या मिला है हमको, पहले तो इधर पर एक डबबा मिला है, मतलब candle sashay है, जिसके अंदर थोड़ा बहुत user manual warranty, statement and all, दीवी है, लेकिन यह इतना मोटा है, बट इसके अंदर case नहीं है, that is weird में को लगा, इस अंदर case होगा, बट case नहीं है, इधर पर SIM ejector pin दीवी है, और यहाँ पर हमको main charging brick मिल जाती है, इसका output अगई is 5V 3A, 9V 2A and 12V 1. 1.5A, basically 18W का charger है, उसके बाद हमको यहाँ पर एक normal सी USB Type-C cable मिल जाती है, that is good, मतलब यह price में इन लोग ने phone निकाला और USB Type-C के साथ में निकाला, वो बहुत अच्छा चीज़ लगा मुझे, अब यह phone खोलता है, फ्रेंट में भी एक screen guard दिया हुआ है, तो उसके ऊपर का screen guard के ऊपर एक extra पनी रहती है, वो निकाल देते हैं, और phone को चालू कर लेते हैं, यह phone ना 5000 mAh battery के साथ में आता है, और काफी well balanced लग रहा है, मतलब इतना मूटा भी निये ज्यादा, और 194 grams के साथ में और काफी बड़ा iPhone, मतलब हाथ में बड़ा feel होता है, जैसे मेरे पास यहाँ पर Poco M2 रखा हुआ है, तो यह इसके comparison में इतना ज्यादा बड़ा नहीं है, समझे दो, थोड़ा सा इसा फराक होगा, लेकिन असा देखने में भाई, यह जो है ना, Micromax InNote 1 वो थोड़ा बड़ा है, अब हम लोग quickly physical overview देख ले दे यह phone का, पीछे के साइड में हमको यह camera का setup मिलता है, जिसके अंदर हमको main जो primary sensor है, वो 48 megapixel का मिलता है, 5 megapixel का ultrawide sensor है, 2 2 megapixel का macro sensor, 2 megapixel का, एक Faltu का depth sensor दिया हुआ है, 4 camera भाई, 11,000 रुपे का phone है, जादा महेंगा निया है, इधर पर flash दिया हुआ है, इधर पर AI camera की branding है, यहाँ पर must fingerprint scanner है, यहाँ पर in की branding दी भी है, अगर माँ bottom side की बात करो, तो यहाँ पर 3.5 mm headphone jack दिया हुआ है, primary microphone है, और उसक के अंदर, that is very nice, यहाँ पर एक button दिया हुआ है, जो Google Assistant के लिए है, यहाँ पर SIM card का tray दिया हुआ है, इसके अंदर हमको guys, triple slot option मिलता है, basically आप 2 SIM card and micro SD card साथ में लगा सकते हो, so yeah that is good, overall अगर phone की बात करो तो भाई, phone काफी कड़क लगदा है, ऐसा मजबूत है, लेकिन पीछे कर रहे थे, phone को तो अथा लग रहे है, यहाँ पर ग्लू छुट गए, तो quality control के थोड़े-थोड़े issues में को दिख रहे है, बट इसा phone काफी सही लग रहा है, मतलब ऐसा जिसे बहुत सालों बाद company return आई है, उसके बावजुद भी phone काफी मतलब अच्छा लग रहा है, अच् जुन दूना जिसको पता है, प्लीज में को बाता हो, कमेंट में में जुन दूना किसको बुलता हूँ, ओके गाईज, so phone स्टार्ट हो गया, और देखो रुचिसे यहाँ पर आप, अल्मोश्ट ना के बराबर यहाँ पर अपर अप्लिकेशन है, FM Radio दिया हुआ है, अप्लिकेशन है, जो के काफी पुरानी है, चलो ठीक है, इसको अभी हम दो कहना, हाँ, थोड़ा सा जिटरी है, थोड़ा सा लग रहा है, चलो, सेटिंग में जाते है, and about phone में जाते है, about phone में जैसे के आप लोग देखरो, 4GB RAM है, and 64GB में से 55GB free है, अभी तक कि मैंने इसके Megapixel का है, उसके ओपर यहाँ पर हम कोई earpiece मिल लाता है, और, मतलब bezel अगेर अभी काफी ऐसा खराब से नहीं है, अच्छे मितलब, I was not expecting the quality of this phone to be this good, but man, अच्छा है, काफी सही है, मैं fingerprint scanner की test करूँ तो, ओके, थोड़ा slow तो है, लॉक किया, खुल गया, तो, एक सेकंड लग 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 जाता है, उसका lock screen को लने को, और, अगर मैं भी face unlock की बात करूँ, तो, let me enroll face unlock, almost stock android है, almost, क्योंकि उपर के साइड में थोड़ा बहुत, notification shade, यह थोड़ा सा अलग बनाया है, नोग ने, बाकी तो, सारी चीज़े, almost stock android है, face ID नाम दिया है, Google ने, so guys, यह है face unlock, बटन दबाया, and खुल गया, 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 अरे, काफी fast है, not bad, मतलब ठीक है, intelligent assistant में, काफी सारे features यह है, like, lift to wake, jump to camera, three fingers, screenshot, by the way, इसके अंदर multi-touch का issue आ रहा था, so let me go and test the multi-touch problem, multi-touch, दो के उपर multi-touch लेही नहीं रहा है, shit, ten fingers you can enroll, आप अपने 10 उंगलियों का प्रयोग इस smartphone के साथ में कर सकते हैं, बट आपको सबसे पहले, intelligent assistant में जाके यह बन करना पड़ेगा, anti-fake, और यह three finger swipe gesture जो है, तो, yeah, मेरे कहल से खाली, यह three finger वाला तकलिफ देरा, anti-fake वाला तकलिफ ने देरा, इसमा मैं ट्राय करता हूँ, yes, वो three finger वाला कोई बग है, I think so, update के through fix हो जाना चाहिए, मैं इसको बन करके भी एक बार गेम खेलेंगे, हम लोग उसके पहले, हम लोग क्विक्ली डिस्प्ली का चोटा सा टेस्ट कर देते, फोन में तो IPS डिस्प्ली है, और ब्राइटनेस भी अरे, not bad, ब्राइटनेस ये कभी-कभी ने चलता, कोई-कोई फोन में, फिकर का आवास तो लोगई, और फिर जांके फाइनली हूं मिला है, तो जब में को मिला था, मैं पागल हो गया था, मेर दिमाग एक्तम चलना बंदो गया था, गाइस, 1080p 60fps का सपोर्ट है वीडियो में, बट HDR का सपोर्ट नि डिस्पले कफी अच्छा है, वीवी एंगर्स भी देख लो, तो बी ऑनेस्ट ना गाइस, डिस्पले का कॉलिटी तो बहुत ही तगड़ा है, लेकिन थोड़ा सा जो यूआ है अभी एसा एकदम थोड़ा-थोड़ा जिटर ही फिल हो रहा है, फिलहाल मेरा SIM card इसके अंदर ह और मैं फिलाल यही फोन को टेस्ट कर रहा हूँ, तो यह फोन को वही मैं यूज कर रहा हूँ, तो इसके मुकाबले इसका मेरे को UI थोड़ा सा हलका सा जिटरी लग रहा है, नॉर्मल थोड़ा डे-to-day टास्क करूँ, अप्लिकेशन अगरा उपन करना हो गया उसके अंदर जैसे के आप लोग देखरो, सेटिंग लगरा, कोल रो, सेटिंग बन करो, तो हलका फुल का लग रहा है, तो लेट सी देखते हैं वह अगर शायद से इन लोग फिक्स करेंगे, इन मैक्रमेक्स आले, चलो अभी हम लोग फड़ा-फट कैमरा आपका टेस्ट कर लेते, पहले अलग से ओप्शन है, वाट, आज की टाइम पे HDR और नाइड मोड सा भी एक साथ होता है, नाइड मोड अलग होता है, लेकिन HDR तो फोटो में आता है, इधर AI का ओप्शन है, इधर पोट्रेट मोड है यह वाला, तो लेट्स क्विक्ली टेक सम पिक्चर गईस, उसके आद द अरे डीटेल वगरा काफी अच्छी है, मतलब डाइमिक के दिन थोड़ी बैटर हो सकती है, और इधर पे इस साइड में ऊपर के तरफ में, इधर पे कैसा एकदम मस्ट फॉल ओफ है, उसका जो बलर है, बेसीकली, तो सेंसर काफी केपबर लग रहा है, इसके अंदर Google केमरा अच्छी फोटो है, मेरे को मतलब काफी केपबर लग रहे है, और अच्छी हो सकती है भाई, प्रोसेसिंग पे बहुत जादा काम करने के ज़रू होता है, अभी देखो यह थोड़ी लो लाइट में काफी जादा, इधर पे ग्रेनी है इमिज, अभी देखो यह नॉर्मल प बहुत ही बेकार साही है, यह इसा कुछ खास है नहीं, फ्रंट फेसिंग केमरे की तरफ अगर मूफ करूँ तो भाई, फ्रंट फेसिंग कामरे का, ओके थोड़ा सा ओर शाप करने की कोशिशे कर रहा है, स्किन अगरा भी, हलका सा, मतलब साफ्ट कर रहा है, लेकिन ओर बहुत अच्छा है, मतलब बहुत अच्छा है, मतलब फोटो क्या लिया है, बहुत सही है, अच्छा लगा में को यह फोटो, आभी गाईद आप लोग यह वीडियो भी देख लो, तो यह गाईज, 1080p की वीडियो रिकॉर्डिंग है, इस Micromax InNote 1 से, सो कुछ इस तरह से वीडियो बनती है, अगर मैं आपको सामने दिखा दू, तो देखो, यह फोकस किया इसने, अगर मैं इस तरफ से सा इधर घुमा के इधर पर दिखाऊ, तो फोकस करने में थोड़ा सा तो देखो, फोकस करने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, अभी ऐसा पॉलिष्ट एक्स्पीरेंस नहीं है वीडियो में, वीडियो बनाने के तैंपर आपको तो इधर अगर मैं इसा दिखा दो तो आपको एक डायमिक रेंज का अंधा लगेगा, तो यह गईज, मतलब ठ सब्सक्राइब सील रेकार्ड कर रहा हूं, मैंक्रोमेक इन नो टूपन का, अगर मैं इस साइड घूम तो इधर पीछे मेरे लाइट है, बहुत अच्छे मेरे लाइट, उसके बैक चामरे से जाधा अच्छा इसका प्रंपीजिं कामरा है, मतलब प्रेशली वीडियो में, आप लोग कंप्यूटर में देख रो या फिर अपने फोन में देख रोगाइज तो डू लेट मी नो वट यू थिंक कौन सा कैमरा आपको ज़्यादा बेटर लग रहा है यह थी फोटो एंड कैमरा की क्वालिटी ठीक टाक है में को ऐसा लगता है परसनली भाई इंडियन है आई सपोर्ट इस ब्रैंड नो डाउट लेकिन अभी बहुत साला सॉफ्ट्वेर में काम करना बाकी है अभी यह फर्स्ट फोन है काइंड ऑफ माइक्रमेक्स इन कंपनी का अभी अगर जब सारे अपडेट्स सारे जो फीडबैक्स जो हम लोग की तरफ से जा रहे है यूटूबर्स हो गए या पर जो भी फर्स्ट टाइम ले रहे यह फोन उनकी तरफ से जो फीडबैक जाएगा कि भाई ये फोन में यह दिक्कत लग रही जैसे अभी मेरे को कैमर पर प्रॉमिसस पर आमनों कुछ नहीं कर सकते ना वाइद भी काई जिसके अनर मीडिया टैक का हीलियो जी एटीफाइफ प्रॉसस तो चोड़े थोड़ा सा टेस्स करते हैं थोड़ा एकाथ गेम होगे रहा मैं डाउनलोड करता हूं और थोड़ा बहुत बेंचमार्क होग अगर मैं ग्राफिक्स की बाद करो तो अगर मैं मेडिया मैं हाइ का सपोट और जादा ग्राफिक का सपोट अभी हम लोगे क्विकली चालू कर देते हैं मैं अर गेम भी काफी सही से चल रहा है यार आइवसंट एक्सपेक्टेंग इट कि अगर जो अगर जो अगर अगर जो अगर यह वह बाई और यह वह बाई काड़क और के गई सो मैंने जादा देट तो खेला नहीं पांच चार पांच मैट खेला रहूंगा भी जेको एमबेट तेंपरेचर जो 28 डिग्री ए फोन का तेंपरेचर कुछ 36 डिग्री हो गया था ना तो फोन गरम होया और जो गेमप्ले था भाई गेमप्ले बहुत ही तकड़ा था मतलब 11,000 रुपे के सबसे तो बहुत ही जादा अच्छा गेमप्ले था था तो जादा फोन भी गरम नहीं हो रहा देखो as of the first impression this phone seems very good मतलब 11,000 रुपे का प्राइसिंग तो भाई बहुत ही तकड़ी तरीके से ने नेल किया भाई Micromax ने software पर थोड़ा काम करने की जरौत है hardware बहुत ही तकड़ा है समझ रहो even build quality बगारा 11,000 रुप के सबसे looks, build quality, display बगारा काफी तकड़ा है camera hardware भी काफी अच्छा camera software पर काम करने की तरह रहता है display बगारा तो मैंने जैसे बताई ब्या काफी मस्त है भाई तो overall phone में को बहुत positive लग रहा है I can definitely recommend this phone बट अभी नहीं please मेरा तोड़ा एक बार proper testing हो जाने तो अभी ये first impression के हिसाब से काफी तगड़ा phone है मैं प्रॉपरली इसको हर एक चीज़ टेस्ट करूँगा और आपको हर एक चीज़ की प्रॉपर वीडियो मिलिंग गाईज don't worry आपको क्या जानना ये phone के बार में do let me know in the comments बाकि बस इतना ही था इस वीडियो में I hope ये वीडियो आपको लिए helpful थी अगर helpful थी तो like कर दो यार share कर दो इस वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर देना घंटे काया को बढ़ा देखा फिचर में सी तरीकी के में जिंगों लेडिए की टेक वडोस आपका मंदर है थांक्यू सो मच पॉचिंग इस वीडियो गाईज बाई